किवल स्वदेशी नीतियों से ही देश फिर से सोने की चिडिया बन सकता है कुछ ऐसी ही सोच रखने वाले भारत के महान समाज सेवक राजीर दिख्षित को तो सभी जानते ही होंगे वह एक ऐसे महान इंसान थे जिसकी जरूरत भारत को इस समय सबसे अधिक है क्योंकि यही वह इंसान थे जो कि सचाई पर भरोसा और बिना किसी डर के बुराईयों के खिलाफ जोड़दार आवाज उठाने की हिम्मत रखते थे और इसलिए देश के सभी लोग इन्हें सम्मान के साथ राजीर भाई के नाम से बुलाते और दोस्तों राजियो दिक्षित के रग रग में स्वदेशिक की चिंगारी थी साथी वह जो भी जानकारियां अपने स्पीच के जड़िये जनता को देते थे वह पूरी तरह से सभूतों और तथ्यों पर आधरित होती थी और इसी वज़ा से उन्हें कोई भी गलत साबित नहीं कर पाता तो दोस्तों आज के इस वीडियो में भी हम राजियो भाई की पूरी लाइप स्टोरी को जानेंगे कि किस तरह से इंजिनेरिंग की पढ़ाई करने के बाद भी उन्होंने बड़ी-बड़ी कमपनियों में काम न करके देश के लिए अपना जीवन समर्वित कर दिया तो दोस्तों इस कहानी की शुरुवात होती है 30 नमबर 1967 से जब उत्तरप्रदेश के अलिगर जिले के नाहा गाउं में राजियो जी का जन्म हुआ उनके पिता का नाम रादेशाम दिख्षित था और उनकी मा का नाम मिथलेश कुमादी और बच्पन से ही राजियो भाई पढ़ाई लिखाई में बहुत ही अच्छे थे और इसे लिए इंटर्मीडियर तक की पढ़ाई फिरोजाबाद से पूरी करके उन्होंने इलाहाबाद से बीटेक की पढ़ाई की और फिर इंडियन इंस्ट्यूट आफ टेकनॉलजी कानपूर से उन्होंने एम्टेक भी पुरा किया और फिर एक होनहार इंजीनियर बनने के बाद राजियो दिक्षित ने कुछ समय तक भारत के CSIR और फ्रांस के टेली कम्यूकेशन सेंटर में भी काम किया लेकिन उनके अंदर हमेशा से ही देश के लिए कुछ करने की चाहा थी और वा भगत सिंग, उधम सिंग और चंदरशेखर आजात से बहुत इंस्पारड थे और फिर जल्दी राजियो भाई का ध्यान विदेशी कम्पनियों के द्वारा भारत में किये जा रहे लूट पाट पर गया उन्होंने देखा कि विदेशी कम्पनियां घटिया माल बनाकर इंडियंस को बेचती हैं और फिर पूरा मुनाफ़ा भारत से कमाकर अपने देश में ले जाती हैं और इस समस्या से बचने के लिए उन्होंने लोगों को जागरुक करने का काम शुरू किया उन्होंने देश की जनता से यह अपील की कि स्वदेशी चीजों को अपनाए और विदेशी कम्पनियों का बहिशकार करें और अगर ऐसा करेंगे तबी देश का विकास पॉसिबल है और अपने इसी अवाज के साथ हुआ काफी कम उम्र में ही 12,000 से भी ज्यादा प्रजेंटेशन दे चुके थे जिसमें की भारत में योज किये जाने वाले 5000 से भी ज्यादा विदेशी कम्पनियों के प्रड़क्स के खिलाफ उन्होंने स्वदेशी अंदोलन की शुरुआत की यहां तक कि उन्होंने अपने देश के कम्पनियों के नाम के पड़चे भी वटवाए ताकि लोगों को पता चल सके कि कौन सी भारतिय कम्पनी है और कौन नहीं और फिर इन आंदोलन के जरियों जल्दी राजियू दिख्षित ने लोगों के बीच अपनी एक अलग ही पहचान बना ली और अब लोग उन्हें सम्मान के साथ राजियू भाई के नाम से बुलाने लगे और दोस्तों राजियू भाई का मानना था कि भारत में खोजे गए आयुरुवेद जैसा इफेक्टिव मेडिकल साइंस पुरी दुनिया में कहीं भी नहीं है और इसलिए उन्होंने लोगों से यह अपील की कि उन्हें अपने बिमारीयों को दूर करने के लिए एलोपैथ की जगवपर आयुरुवेद का सहरा लेना चाहिए और फिर बाबा रामदयों के साथ भी उन्होंने कई सारे अभियान को अंजाम दिये साथी वह 9 जन्वरी 2009 को भारत स्वाविमान ट्रस्ट के सचियों के तोर पर भी न्युक्ति किये गए और इस ट्रस्ट का भी मेन मोटिव था भारत से करप्षन को दूर करना तथा अईरुवेद और योग को बढ़ावा देना और दोस्तों इस आंदोलन को शुरू करते समय राजियु दिक्षित और बाबा राम देओ दोनोंने शपत ले थी कि हम किवल कुशल लोगों को मद्दान करेंगे हम दोसरों को सौफिस दी मद्दान के लिए प्रेरित करेंगे हम भारत को विश्व सकती बनाएंगे हम भारत को पूरी तरह से स्वदेशी बनाएंगे और दोस्तों एक इंट्रेस्टिंग बात यह है ये भारत में नोट बंदी तो अभी हाल ही में की गई थी लेकिन राजी उभाई ने आज से कई साल पहले ही यह कह दिया था कि अगर भारत में काले धन को रोखना है तो 500 और 1000 के नोटों को बंद करना पड़ेगा और फिर आगे चलकर बाबा रामदयों और राजी उभाई ने स्ट्राटिजी बनाई कि लोगों के सामने सारी सच्चाई रखने के बाद से वो देशभक्त और बुद्धिमाल लोगों को अपने साथ जोडेंगे और फिर एक मजबूत पार्टी तयार करके 2014 लोगसभा चुनाओं में अपनी दावेदारी पेश करेंगे हाला कि आगे चलकर राजियो भाई के विचार कई बार बाबा रामदियो के साथ मिल नहीं खाया करते थे और इसी वज़ा से दोनों के बीच थोड़े विवात शुरू हो गए और राजियो भाई के समर्थक मानते हैं कि बाबा रामदियो अब राजियो दिख्षित के लोग प्रियता से घबरा गए थे और इसे लिए उन्होंने राजियो के खिलाफ बहुत से सड़ियंत रचने शुरू कर दिये और फिर एक बार जब राजियो भाई 36 गड़ के दौरे पर थे तब वो अपने दौरे को पूरा करने के बाद 30 नमंबर 2010 को भिलाई पहुँचे और फिर भिलाई से दुर्ग के लिए रवाना होते समय कार में ही उन्हें दिल का दौरा पड़ा हलाकि उन्हें जल्दी अस्पताल लेकर आया गया लेकिन दुर्भागे से उनकी जान नहीं बच सकी और इस तरह से देश के लिए पुरी जिन्दगी नियुशावर करने के बाद उन्होंने इस दुनिया को अलविदा गय थे हलाकि बाद में राजियोजी के समर्थकों ने उनकी हत्या का आरोब बाबा रामदयों पर लगाया तोकि समर्थकों का मानना था कि मौत के बाद राजियोजी का पूरा शरीर नीला पड़ गया था जैसे कि किसी को जहर देने के बाद होता है और कोस्मार्थम के लिए कई बार कह जाने के बावजूद भी ऐसा नहीं किया गया और फिर राजियोजी दिक्षित का पार्थियो शरीर उनके घर न ले जा करके पतंजली शिवर ले जाया गया हलाकि हत्या का अरोब कभी भी साबित नहीं हो सका और इसी वज़ा से हम भी इन बातों की पुष्टी नहीं करते हैं बरहाल दोस्तों अंत्मेबस मैं यही कहना चाहता हूँ कि आज के समय में राजियोजी दिक्षित की तरह महान समास सेवक बहुत ही कम देखने को मिलते हैं हलाकि भले ही वाब इस दुनिया में नहीं हैं लेकिन लोग उनकी स्पीच को अभी भी सुनकर मोटिवेट होते हैं उमिद करते हैं कि राजियोजी भाई की यह कहानी आपको जरूर बसंदाई होगी आपका बहुमुल समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद